दोस्तों अगर आपकी मुबाइल का इंटरनेट डाटा बहुत ही जली जली खतम हो जाता है तो मैंने आपको बताया है कैसी अपने इंटरनेट डाटा को सेव कर सकते हैं और अच्छे से चला सकते हैं मैंने बहुत सारे लोगों को देखा ऐसा करते हुए और बहुत लोग ओनलाइन क्लास बगरे करते हैं तो उसमें आपको इंटरनेट डाटा नहीं बच पाता है तो सही से क्लास भी नहीं हो पाता है तो मैंने आपको बताया है कि आप रोज फोन चलाओगे आप यूटूब भी देखोगे और सब कुछ देखोगे लेकिन इंटरनेट डाटा आपका ज्यादा खतम नहीं होगा तो आप अगर ये सेटिंग कर लेंगे जो मैंने बताया है तो आपके इंटरनेट डाटा बहुत ही अच्छा चलेंगे चलिए वीडियो की ओर चलते हैं सबसे पहला जो हमें काम करना है वो यूटूब के अंदर यूटूब के अंदर एक दो सेटिंग हमें करना पड़ेगा ठीक है ना लेकिन वीडियो मा आगे बढ़ेंगे उससे पहले वीडियो लाइफ कर देजिए चैनल को सबस्क्राइब भी कर देजिएगा और वीडियो शेयर कर देगे तो और लोग जानेगे और वो भी अपने डाटा को बचा पाएंगे कमेंट में लिख देना है बेस्ट डाटा सेविंग ट्रेक ये लिख देजिए कमेंट में मैथड की ओर चलते हैं सबसे पहला जो अपको काम करना है दोसतों वह आपको सेटिंग में किल लिख करना यह दे आप दिखें यहाँ पर गए here और फिर यहाँ पिर सेटिंग दिख जाएगा सेटिंग दिखने के बाद यहाँ दिखेगा general general पे click करिए general पे click करने के बाद यहाँ पे रहेगा playback and feed इस पे click करेंगे और आपको off कर देना है यह playback and feed अच्छे दियान से देख लिए इसको off कर देंगे न तो आपका बहुत ही जादा problem solve हो जाएगा और आपका internet data automatic नहीं खतम होगा अब वो कैसे तो यह इसमें होता क्या है हमारे feed में जो video आते हैं न automatic हमारे data को consume करते रहते हैं तो अगर आप इसे solve कर देंगे इसे बंद कर देंगे तो आगे इसे वो problem नहीं होगा और internet data भी अच्छे से चलेगा दूसरा setting जो कि वो भी जरूरी है और वो है over wifi only और recommend download आपको recommend download को बंद कर देना है फिर आपको यह download quality मिलेगा इसको दोस्तों 360 कर देना है इससे होगा क्या तो बहुत वार वीडियो आप जो download करते हैं या तो आपके घर में जो बच्चे होते हैं वो कोई download करते हैं तो वो हमेंसा फुल ATP P में download हो जाता है तो HD तो रहता है लेकिन वो हमारा एक दो वीडियो में ही data साभी ले ले लेता है लेकिन ये अगर रहेगा 360 तो अगर गलती से भी कभी कुछ download होता है या अच्छेस भी होता है तो आपको ये quality भी आपको दिख जाता है और आपका internet data भी खतम नहीं होता है आपका ये दोनों solution हो गया और ये करने के बाद आपको general में एक और चीज मिल जाता है limit mobile data uses इसे भी आपको चालू कर देना है अब ये सारे ये 3-4 setting अगर आप कर लेते हैं अपने mobile के अंदर तो आपका जो YouTube में या जो internet data खतम हो जाता था वो बहुत ज़्यादा limited हो जाएगा और आपका इतनी आसानी से खतम नहीं होगा data और और दो trick है जिसका कि मैंने आगे वीडियो में cover किया है वो दोस्तों वो भी काफ़ी important है तो वो वीडियो आपको description में मिल जाएगा ठीक ना और फिलाल इस वीडियो को like कर दीजिएगा चैनल को subscribe कर दीजिएगा वीडियो शेर कर देंगे तो और लोग जानेंगे comment में लिख देनी है best data saving trick ये comment में लिख दीजिए चलिए दोस्तों मिलते हैं आगे बाई कर दोस्तों मिलते हैं कर दोस्तों मिलते हैं